नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का SAHITya Jyoti में। आज की इस वीडियो में हम लोग रामेश्वर शुक्ल अंचल जी द्वारा रचित यदि फूल नहीं बो सकते तो नामक पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ की व्याख्या को देखा था, इस कविता को समझने का प्रयास किया। तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देख लें ताकि आप इस कविता को अच्छे से समझ सकें। आइए अब इस पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर को देखते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न जो कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, आप इसे देख सकते हैं। यदि फूल नहीं बो सकते तो किस विधान की रचना है? पहला जो हमारा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, यदि फूल नहीं बो सकते तो किस विधान की रचना है? और इसका पहला विकल्प देखिए, कहानी, नाटक, ग कविता और घ एकांकी। तो आपको अच्छी तरह पता है कि यदि फूल नहीं बो सकते तो एक कविता है। तो सही उत्तर क्या है? ग कविता। दूसरा प्रश्न, कवि के अनुसार किसका मन कमजोर है? उत्तर देखिए, सबसे पहले हम विकल्प देखते हैं फिर उत्तर देखेंगे। तो पहला विकल्प है दानव, दूसरा विकल्प है मानव, तीसरा है राघव और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस पूरी कविता में मनुष्य को कवि ने प्रेरणा दी है, उपदेश दिया है कि उसे किस तरीके से सकारात्मक परिस्थिति में रहना चाहिए और किस तरीके से नकारात्मक परिस्थिति में कमजोर नहीं पड़ना चाहिए। तो कवि के अनुसार किसका मन कमजोर पड़ता है? मानव का। तो इसका सही उत्तर है ख। तीसरा प्रश्न देखिए, कटुता का समन कहाँ होता है? तीसरा प्रश्न है कटुता का समन कहाँ होता है? और इसका विकल्प देखिए, ममता की शीतल छाया में, भ्राता की कोमल काया में, ग पिता के सानिध्य में और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है कटुता का समन ममता की शीतल छाया में होता है। तो इसका सही उत्तर है। आइए अब हम इसके जो चौथा प्रश्न है कि चौथा प्रश्न जो हमारा है कि पग पग पर शोर मचाने से क्या नहीं जमता। विकल्प देखिए, क विकल्प, ख संकल्प, ग कायाकल्प और घ प्रकल्प। तो कविता के अनुसार पग पग पर शोर मचाने से संकल्प यानी कि मन में दृढ़ता नहीं जमती है, इसीलिए हमें पग पग पर शोर यानी कि हमें परेशान नहीं होना चाहिए। तो इसका सही उत्तर है ख, पग पग पर शोर मचाने से संकल्प नहीं जमता है। ठीक, आइए अब हम इस पाठ से संबंधित लघुत्तरीय प्रश्न को देखते हैं।
पहला प्रश्न है कि रामेश्वर शुक्ल अंचल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? उत्तर देखिए, रामेश्वर शुक्ल अंचल का जन्म 1 मई 1915 ईस्वी को फतेहपुर जिला के किशनपुर गांव में हुआ था। ठीक है, यहाँ पर हमें उनके जन्म के बारे में पता चल रहा है। आइए अब हम दूसरे प्रश्न को देखते हैं कि ममता की शीतल छाया में किसका समन होता है? उत्तर देखिए, ममता की शीतल छाया में कटुता का समन होता है। ठीक है, और अगर हमारा तीसरा प्रश्न है कि यहाँ पर तीसरा प्रश्न होगा ये कि मन में संकल्प कब नहीं जमता? उत्तर देखिए, कदम कदम पर शोर मचाने से मन में संकल्प नहीं जमता है। ठीक, ये आपका फोर नंबर होगा और फाइव नंबरिंग में थोड़ी परेशानी हुई है, आप लोग देख लीजिएगा इसे। ठीक है, तो देखिए मारुत शब्द का प्रयोग कैसे व्यक्ति के लिए किया गया है? उत्तर देखिए, दृढ़ संकल्प के बल पर प्रत्येक बाधा से लड़ लेने वाले जो साहसी व्यक्ति है उनके लिए मारुत शब्द का प्रयोग किया गया है। मारुत यानी वायु, जो वायु होती है उसका वेग कभी भी कम नहीं होता। तो यहाँ पर वह व्यक्ति जो अपने दृढ़ संकल्पता के बल पर प्रत्येक बाधाओं से लड़ लेता है उसके लिए मारुत शब्द का उल्लेख किया गया है। और पांचवा प्रश्न, कवि ने चेतन किसे कहा है? उत्तर देखिए, वह मनुष्य, यहाँ पर वह मनुष्य होगा कि वह मनुष्य जो लोभ, मोह और व्यक्तिगत सुख स्वार्थ की भावना से ऊपर उठकर मानव हित की चिंता करता है, कवि ने उसे चेतन कहा है। यानी कि वही व्यक्ति चेतन है जो अपने व्यक्तिगत स्वार्थों से ऊपर उठकर अन्य लोगों के हित की चिंता करता है। आइए बोधमूलक प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न, कवि अपने सपनों पर विश्वास करने के लिए क्यों कहते हैं? ठीक है, ये हमारा प्रश्न है कि कवि अपने सपनों पर विश्वास करने के लिए क्यों कहते हैं? उत्तर देखिए, कवि के अनुसार जीवन में सुख दुख, जय पराजय का दौर चलता ही रहता है, अतः निराशा, पराजय और दुखों से भागकर जीवन को नहीं जिया जा सकता। हमें आगे बढ़ने के लिए सपनों की जरूरत, ठीक है, अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको किसकी जरूरत है? सपनों की जरूरत। बिना ऊंची कल्पना और सपनों के हम आगे नहीं बढ़ सकते। आप किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं तो पहले आपको उसके विषय में सोचना होगा, के विषय में कल्पना करनी होगी, तभी आप उस क्षेत्र में कदम बढ़ा सकते हैं ना, आगे बढ़ सकते हैं। तो सपने ही हमें अपने पिछली असफलताओं को भूलकर नई मंजिल की ओर आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। और इसीलिए कवि कहते हैं कि हमें अपने सपनों पर विश्वास करना चाहिए और अपने सपनों को देखना चाहिए। ठीक है, दूसरे प्रश्न को देखते हैं।
कवि ने लोगों को क्या-क्या करने की सलाह दी है, पाठ के आधार पर स्पष्ट की। उत्तर देखिए, कवि ने लोगों को प्रोत्साहित करते हुए कहा है कि यदि जीवन की राह में सफल नहीं हो सकते, यदि आपको जीवन के राह में सफलता नहीं मिलती है तो कम से कम किसी बाधा में खड़ी नहीं करना चाहिए। हमें किसी के लिए, किसी के राह में बाधा खड़ी नहीं करना चाहिए, परेशानी नहीं लानी चाहिए। लोगों को कभी भी भय से घबराना नहीं चाहिए। कवि के अनुसार हमें अपने प्रत्येक सपने पर विश्वास करना चाहिए और सुखों की निद्रा में नहीं सोना चाहिए। कवि हमें ये भी बताते हैं, कवि की ये भी स्पष्ट मान्यता है कि दृढ़ विश्वास, इच्छा शक्ति और साहस के बल पर हम किसी भी मंजिल को प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए हमें कभी भी अपने मन के साहस और इच्छा शक्ति को नहीं छोड़ना चाहिए। अंत में सबसे बड़ी सलाह यह है उनकी कि हमें अपने भीतर दया, प्रेम, निस्वार्थ और हित की भावना को बनाए रखना चाहिए, सजग करके रखना चाहिए, यही हमारा दायित्व है। तीसरा प्रश्न देखते हैं, कविता का मूल भाव यानी कि केंद्रीय भाव बताना है। तो देखिए, यदि फूल नहीं बो सकते नामक कविता रामेश्वर शुक्ल अंचल ने मानव के आदर्शों जीवन के संदर्भ में कई सारी प्रेरणाएं और उपदेश दी है कि हमें मानव का जीवन कैसा होना चाहिए, उसका आदर्शमय स्वरूप क्या होना चाहिए। उन्होंने इस कविता के माध्यम से हमें समझाने का प्रयास किया है। तो देखिए, कवि के अनुसार जीवन में सकारात्मक और नकारात्मक कई तरह के क्षण आते हैं, कई तरह की स्थितियां आती हैं और हमें क्या करना चाहिए, उसे सहजता से स्वीकार कर लेना चाहिए, सहर्ष उसे अपनाना चाहिए। यदि हम किसी का कुछ भला नहीं कर सकते, किसी का कुछ अच्छा नहीं कर सकते, तो हमें कम से कम उसके लिए, हमें कम से कम उसका बुरा नहीं करना चाहिए, उसे किसी प्रकार का हानि नहीं पहुंचाना चाहिए और अपने हृदय में प्रेम और सहानुभूति की भावना को बसाए रखना चाहिए। प्रेम और सहानुभूति की भावना से मन के जो सारे बुरे भाव हैं वो समाप्त हो जाते हैं और सभी के प्रति हमारा मन जो है वो परोपकार की भावना से भर जाता है। इसके साथ ही कवि ने हमें अपने जीवन की मंजिलों को पाने के लिए स्वप्न देखने की बात कही है, अपने स्वप्नों पर विश्वास करने की बात कही है। लेकिन यदि सुख के क्षणों में हम जो है अभिमान करने लगते हैं और मंडी हो जाते हैं तो भी हमें दुख के क्षणों में घबराना नहीं चाहिए। वैसे तो कवि कहते हैं कि हमें कभी भी सुख के क्षणों में अभिमानी होना ही नहीं चाहिए, परंतु यदि हम अभिमानी हो भी जाते हैं तो हमें दुख के क्षणों में रोना नहीं चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। और कवि कहते हैं कि दृढ़ संकल्प और साहस के बल पर हम संघर्ष कर सकते हैं और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। आइए चौथे प्रश्न को देखते हैं।
अनसुना अनचीन्हा करने से संकट का वेग नहीं कमता। ये पंक्ति दी गई है, का आशय स्पष्ट करें। हमें इसका आशय स्पष्ट करना है तो उत्तर देखिए, कवि के अनुसार जीवन में लाखों बाधाएं आती हैं और वो क्या है, आती और जाती रहती। तो मानव का यह धर्म है कि वो साहस और दृढ़ता के साथ उसका सामना करे, यानी उसके जीवन में आने वाली जितनी भी तमाम तरह की परेशानियां हैं, मुसीबत है, उसका वो सामना करे। यदि आप ऐसी बाधाओं को नज़रअंदाज कर देते हैं, अनदेखा कर देते हैं, तो उससे वे समस्याएं जो होती हैं वो समाप्त नहीं होती हैं, बल्कि और भी अधिक शक्ति के साथ आप पर प्रहार करती हैं। और इसमें कवि ने उदाहरण दिया है शुतुरमुर्ग का। कि शुतुरमुर्ग जो होता है, यानी कि ऑस्ट्रिच, जो शुतुरमुर्ग होता है वो क्या करता है, शत्रु को देखकर अपने सिर को बालों में छिपा लेता है, लेकिन उसका जो पूरा शरीर होता है वो बालों के बाहर ही रह जाता है और इसके कारण शत्रु उस पर आक्रमण कर देते हैं, वो शत्रु के आक्रमण से बच नहीं पाता है। इसीलिए हमें भी क्या है, अपनी परेशानी और मुसीबतों को देखकर शुतुरमुर्ग के जैसा नहीं बनना चाहिए, उसे देखकर भागना नहीं चाहिए, बल्कि समस्याओं से भागने के बजाय उसे भागने के बजाय उसका डटकर सामना करने से भी वह दूर हो सकती है। अगर आप उस समस्याओं का डटकर सामना करें तो हो सकता है वह समस्याएं दूर हो जाए। ठीक है, आइए अब हम भाषा बोध देखते हैं। तो भाषा बोध में निम्नलिखित शब्दों के विपरीत शब्द हमें लिखने हैं। हमारा पहला वाला जो है कि निम्नलिखित शब्दों के विपरीत शब्द लिखिए, तो इसमें पहला शब्द है शीतल। शीतल, शीतल का क्या होगा, गर्म। इसी तरीके से दूसरा शब्द है कटुता, कटुता का आपका होगा मधुरता, मधुरता। ठीक है, इसी तरीके से तीसरा शब्द है कातर, कातर का विलोम शब्द है आपका साहस। चौथा शब्द है हमारा शोर, शोर का विलोम शब्द है शांत। और हमारा पांचवा जो विलोम शब्द है वो है मुर्दा, मुर्दा का विलोम शब्द है जिंदा। ठीक है, ये आपका हो गया। और इसके बाद का जो है कि निम्नलिखित शब्दों का वचन परिवर्तित कीजिए, यानी वचन बदलिए। ठीक है, तो पहला शब्द है ज्वालाएं का वचन क्या होगा, ज्वाला। बहुवचन है ना, तो बहुवचन को एक वचन में, अगर एक वचन है तो बहुवचन में कर दीजिए, बहुवचन है तो एक वचन में। तो पहला शब्द जो है ज्वालाएं, ये बहुवचन में है तो हमने इसका एक वचन में कर दिया। दूसरा शब्द है नयन, नयन का है नयनों। ठीक है, कांटे, इसका आप कर दीजिए कांटा। इसी तरीके से यहाँ लिख देती हूँ रीति, रीति का रीतियों।
एक मिनट, दियों। ठीक है, बाद आखिरी शब्द है सांसों का विलोम शब्द कर लीजिए, विलोम शब्द बोल रही हूँ, वचन परिवर्तन कर लीजिए, सांस। ठीक है, तो इस पाठ के जो भाषा बोध है अभी पूरा हो गया। तो इस पाठ में जो प्रश्न उत्तर थे, बहुविकल्पी, बोधमूलक तथा भाषा बोध, उसे हम लोगों ने कर लिया है। आशा है कि यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अधिक उपयोगी होगा, इससे आपको अपने पाठ को पूरा करने में अवश्य सहायता मिलेगी। ठीक है, तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। के साथ धन्यवाद।